हाई गाईज में नमें एंडी और आप देख रहे हैं बीइंग देशी दोस्तो आप में से काफी सारे लोग मेरे से अक्सर पूछते हैं कि मैं आपको एक बजट माइक्रोफोन के बारे में बताऊँ जिससे आप अपनी यूट्यूब वीडियो बना सके कोई लोग पूछते हैं कि वो स्मार्टफोन के लिए उनको मैं बताऊं के सबसे अच्شा माइक कौन सा रहेगा कुछ दोग DSLR से related पूछते हैं कि इसलर के लिए अच्चा जो लेपल माईक होता है वो कौन सा रहने बाला है तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सबसे अच्छे DSLR और स्मार्टफोन लेपल या फिर आप कॉलर माइक लेवलियर माइक भी कहते हैं उसके बारे में बात करने वाले हैं तो गाईज अगर आप भी उसके बारे में जादर जानना चाहते हैं तो बिना टाम का वाई शुरू करते हैं दोस्तो आज के इस वीडियो में हम अनबॉक्सिंग और रिव्यू करेंगे बोया M1 माइक का तो यह जो माइक है इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी वहां से लेने पर आपका फाइदा यह होगा कि आपको Amazon से अच्छे रेट सुसाइट पर मिलेंगे तो हमको स्रेस्ट करूँआ कि आप वहीं से जाके इस माइक को खरीदे तो मैंने भी वहीं से मंगाया था कोड़ है तो वहां पर इस क्रेच करके उसे यहां पर एक कोड़ आता है जिसको हम इनकी वेबसाइट पर जाकर ऑथेंटिफाइब कर सकते हैं कि जो हमने माइक खरीदा है यह असली है या फिर किसी ने कॉपी करके बनाया है तो जो कॉपी करेंगे और वहीं स्क्रेच ऑनदर देखते हैं हमें क्या कर देखने के लिए मिलता है तुब भॉक्स को ओपन के साथ में एकसरी घांती है जिसको फिल्टर भी होते हैं वह यहांपर आप ανα लिए मिल जाता है साथ में एक अड़ड़ मिलता है जिसको वोते हैं बड़े एड़ियो कर ऐस सकते हैं क्योंकि परकलम कॉलर होता है यह осोब एसोब खश्रोंर आपonder तो सबसे अच्छी बात यह समय के बारि है कि जो कॉर्ष कोर्ण है वहां भी यहिए उसकी जो कॉर्ड़ है वह कहल利 नहीं दी यह एंड़ this के आंदर हमें use a manual कुछ paper work देखने के लिए मिल जाता है कि आप इस माइक को यूज कैसे कर सकते हैं तो माइक के व्यूज करने के लिए सबसे पहले इसमें जो सेल मिला था फैकेट में हमें सेल इसमें लगा दीना है यह फाने के बाद में जो हमारे माइक है इसको यूज कर सकते हैं बहुत से स्मार्टफोन से जो की जो एक्टनल माइक होते हैं उनको सपोर्ट नहीं करते हैं तो उसके आप कुछ डाउनलूड करने पड़ेंगी तो मैं एपस की डिस्क्रिप्शन में लिंक प्रोवाइड करवा दूंगा तो महां से आप इन एपस को सबस्कार माइक करने में कांफे सारे लोग सोचते हैं तो इसा नहीं है इर कोいつ लागन कर सकता है और सॉस्पोर् का साथ मेंस में यूद्ल मेंमीन चीज़हां घालिता हूं 65 को जूसकर ऐन संवाइक कम चीठाहं चूब मोवाई में लगाकर इसको इसको इससे व्लॉक शूट कर सकता हूं and like अगर में अभी ड्यस्रार के सामने खड़ा और बोल रहा हूं तो मैं इसको अपने ड इसलार में भी उज रसकता हूं यह काफी अच्छा इसका पैनी फिट है और दूसरा बैनी फिट है जो कि है घरोच काती है एक क weakness हो एक है संसरी चीजों की काफी है क्लिफ Christmas की दी गई आतरों कि यह हो गया कि अगर मैं ईपने दूसरे कौने तक लेकर जा सकता हूं और क्या हुआ है वहかな से कर सकता हूं यह काफी अच्छी बात इस माइज की है दूसरा जो मेन फेक्टर राइस माइक का इतना पॉपलर होने का वह है इसकी कीमत जो इसकी में प्राइजिंग है वो फ्लक्चवेट होती रहती है तो हम एक स्टिक करके नहीं बता सकते हैं इस माइक का जो प्राइज हो इतना है मैं इसको प्रचेस करा था 1150 रुपे में अभी यह मिले का आपको तकरिबन 1250 में तो वहां से इसको बाइज कर सकते ह नहीं है तो इसलिए जो इसका प्राइज है स्टॉप के आने पर फ्लक्चवेट कम जादा होता रहता है तो में इसके प्राइज में कम जादा करने वाली यह है दूसरा इस माइक को अच्छा यह बनाती है कि जो माइक है इसकी ऑडियो क्वालिटी का पी अच्छी है आप आपी इस माइक को अच्छा बनाने वाली चीज़े हैं तो मेरी तरफ से नहीं बहुत बड़े बड़े यूटुबर्स है जो मेरी तरफ हैं लाइक आपके टेकनिकल गुरुजी हो गए धर्मिंद सर हो गए आपका प्रिंश चंद्रा मैं हितेश भाई हो गए टेकनिकल दोस्ट टेकनिकल सागर हो गए जितने भी बड़े बड़े यूट्यूबर्स है सबकी पसंद यही है विकाज जो माइक है अपने काम को पूरा जाएंगे जितना उन्होंने प्राइस जाल रखा है इतने में इसके चार तीन-चार पीसिज आ जाएंगे तो यह फाइदा है इस माइक का आई होप आपको इमाइक भी अच्छा लगोगा है हमारी वीडियो भी अच्छी लगी होगी अगर आप इस माइक को खरीदना चाहत होता है वहाँ पर आप अपने कमेंट्स डाल सकते हैं मैं पूरी कोशिश करूँँ है का आपके सवालों के जवाब आपको जरूर दों कॉद्स आपके जूसावल बहुत जरूरी होते हैं आपको जवाब देना भी जरूरी होता है एड़ अगर आपने अभी तक भी हमारे च अधु कर दो कि लिएगा